हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Archana Ka Veg Kitchen में। आज हम बनाएंगे Kada Prasad, जो कि गुरुद्वारों में मिलता है और इसको घर में भी बनाया जा सकता है उसी टेस्ट पे। इसके लिए तीन से चार चीज़ों की ज़रूरत होती है, आटा, चीनी, घी और पानी। तो गैस ऑन करके हमने देसी घी डाला है एक कटोरी, और एक कटोरी ये जो है आटा है, इसको अच्छे से मिलाएंगे और धीमी आंच ही रहेगी, बिल्कुल लो फ्लेम रहेगी। धीरे धीरे इसको चलाएंगे जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, और इसको धीरे धीरे ही चलाएंगे। बहुत शांत मन से बनाना है इस प्रसाद को, दिल से बनाना है, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। ये ब्राउन हो गया, अब इससे ज़्यादा नहीं भूनना है ज़्यादा। अब इसके बाद अच्छे से मिला के इसमें पानी डालेंगे, जो कि आटा फूला फूला लग रहा है देखिए, और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। फिर इसके बाद ये चीनी डालेंगे एक कटोरी, इसको भी मिला लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा गैस तेज करेंगे और अच्छे से भुनाई करेंगे, जस जब तक इसमें जो है देसी घी रिलीज ना हो जाए, इसकी चमक दिखे ना देसी घी की। ये देखिए बढ़िया सा लग रहा है इसका टेस्ट, तो फिर क्या कहने, खुशबू तो पूरे घर में ही फैलती है और सभी को अच्छा लगेगा, कोई ऐसा नहीं कहेगा कि अच्छा नहीं है। वो भी Kada Prasad है, ये काफ़ी अच्छा लगता है, जैसे कि गुरुद्वारों में मिलता है वैसे ही स्वाद घर में भी बना के खाइए। इसमें बस पानी डबल लेना होता है, बाकी सब एक जैसी लेना पड़ता है, घी, चीनी और आटा। और आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को। अब ऐसे ही गुरुद्वारे में प्रसाद मिलता है जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है, कभी भी जाइए तो ऐसे ही मिलेगा प्रसाद वगैरह। और आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छे से ये प्रसाद कड़ा बना के खाइए।